Maharashtra का कल्चरल कैपिटल pune शहर, जिसे क्वीन ऑफ डेक्कन के नाम से जाना जाता है, और pune शहर फेमस है अपने खूबसूरत गार्डन्स के लिए, यहाँ के ब्यूटीफुल टेम्पल्स, pune का यमी और Testy Food, यहाँ का क्लेम एनवायरनमेंट और यहाँ के म्यूजियम्स और pune का एडवेंचर पार्क सभी टूरिस्ट को अपने ओर आकर्षित करता है। pune के इस जू के अंदर आपको ये बंगाल का वाइट टाइगर भी देखने को मिलता है और यहाँ पर आपको टूरिस्ट प्लेसेस के साथ ही में हिस्टोरिकल हेरिटेज प्लेसेस भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि ये मस्तानी का महल और pune शहर से सौ किलोमीटर के दूरी पर स्थित इस शिवनेरी किले पर यह छत्रपति शिवाजी महाराज जी का जन्म स्थान। pune के इस तीन दिन के टूर में हम आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। pune के इतिहास के पन्नों को अगर खोला जाए तो हमें सबसे पहले छत्रपति शिवाजी महाराज जी का नाम नजर आता है। इसलिए हम pune में घूमने की शुरुआत pune के इस Laal Mahal से करने वाले हैं, क्योंकि इसी Laal Mahal में बाल छत्रपति शिवाजी महाराज जी अपने माँ साहेब जीजाऊ के साथ में इसी Laal Mahal में रहा करते थे। उनका बचपन इसी Laal Mahal में गुजरा था। Laal Mahal के सामने आपको ये बाल छत्रपति शिवाजी महाराज जी हल चलाते हुए नजर आएंगे। माँ साहेब जीजाऊ जी के आदेश पर लोगों के मन से डर और अंधश्रद्धा को समाप्त करने के लिए छत्रपति शिवाजी महाराज जी ने सोने से बना हुआ हल चलाया था। बाद में कुछ साल गुजर जाने के बाद शाइस्ते खान ने एक लाख के सैनिकों के साथ में pune पर आक्रमण किया था और वो इसी Laal Mahal पर कब्जा करके रहने लगा और वो यहाँ के लोगों को, यहाँ के मंदिरों को, उसने pune को पूरी तरह से बर्बाद किया था। और ये बात जब छत्रपति शिवाजी महाराज जी को पता चली तब महाराज जी ने इस Laal Mahal में सो रहे शाइस्ते खान के ऊपर गनीमी कावा यानी कि सर्जिकल स्ट्राइक का प्रयोग करते हुए शाइस्ते खान के तीन उंगलियों को काटा था। तो इस घटना से शाइस्ते खान डर के मारे यहाँ से अपने एक लाख सैनिकों को लेकर चला गया था।
अभी हम आ चुके हैं Shaniwar Wada के पास में, जो कि Laal Mahal से मात्र दो मिनट के दूरी पर है और यहाँ पर पर person twenty five rupees entry fees लिया जाता है और इसका टाइमिंग सुबह नौ बजे से लेकर शाम के पाँच बजे तक है।
तीन सौ साल पुराना ये Shaniwar Wada यानी कि इस महल को प्रथम पेशवा बाजीराव जी के द्वारा निर्माण करवाया था और इस महल को बनाने में उस जमाने में सोलह हज़ार रुपयों की राशि लगी थी और ये महल सात मंजिल का हुआ करता था। लेकिन आज के ज़माने में हमें इस Shaniwar Wada के जो बेस पॉइंट होते हैं और यहाँ के कुछ अवशेष हमको देखने को मिलते हैं, क्योंकि अठारह सौ अट्ठाईस में यहाँ पर बहुत ही भीषण आग लगी थी और उस आग में जलकर यह Shaniwar Wada पूरी तरह से नष्ट हो गया था। Shaniwar Wada के इस मुख्य प्रवेश द्वार के ऊपर आपको यह नगार खाना नजर आएगा। यहाँ पर लगे भीषण आग से ये जगह ऊंचाई पर स्थित होने के कारण ये जगह आग के लपेट में आने से बच गई। तो आज हमें तीन सौ साल पुराना ये लकड़ियों का स्ट्रक्चर आज भी ऐसा ही देखने को मिलता है। इसकी खूबसूरती देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उस ज़माने में Shaniwar Wada कितना भव्य और कितना खूबसूरत रहा होगा। मुंबई में जैसे सिद्धि विनायक गणपति फेमस है, वैसे ही pune में ये श्रीमंत दगड़ूशेठ गणपति जी सभी के मन में बसते हैं। Shaniwar Wada से मात्र दस मिनट के दूरी पर ये गणपति बापा का मंदिर स्थित है। ये मंदिर एक सौ पच्चीस साल पहले उस ज़माने में pune के प्रसिद्ध व्यापारी श्रीमंत दगड़ूशेठ हलवाई जी के द्वारा बनवाया गया था। उस ज़माने में यहाँ पर प्लेग की बीमारी फैली हुई थी और उस बीमारी में श्रीमंत दगड़ूशेठ हलवाई के एकलौते पुत्र का निधन हुआ था। तो अपने पुत्र की याद में उन्होंने अपनी पत्नी लक्ष्मीबाई जी के साथ में इस गणपति बप्पा की स्थापना की थी। दगड़ूशेठ गणपति मंदिर से मात्र दस मिनट के दूरी पर यह Raja Dinkar Kelkar Museum स्थित है। इस म्यूजियम के अंदर आपको मस्तानी का महल देखने को मिलता है। म्यूजियम के अंदर जाने के लिए per person hundred rupees entry fees देना होता है और इस म्यूजियम के अंदर मस्तानी महल के एक हिस्से को दर्शाया गया है और यहाँ पर आपको मस्तानी के ओरिजिनल पोर्ट्रेट वाली पेंटिंग देखने को मिलती है। और साथ ही में इस म्यूजियम के अंदर आपको सोने के धागे से बने हुए ये रानियों के साड़ियाँ, musical instrument, handicrafts, beautiful wooden work, jewelleries, पुराने ज़माने के बर्तन और मेकअप के आर्टिफैक्ट, इस तरह की यूनिक और एंटीक चीज़ें देखने के लिए आपको दो घंटे का समय लग सकता है। pune के इतिहास में इन पातालेश्वर गुफाओं का नाम तो आता ही है। Shaniwar Wada से एक किलोमीटर के दूरी पर स्थित इन पातालेश्वर की गुफाओं को आठवीं शताब्दी में राष्ट्रकूट राजा के द्वारा निर्माण कराया गया था। इन गुफाओं को प्राकृतिक रूप से बने हुए पत्थर की बड़ी सी चट्टान को फोड़कर और कार्विंग करते हुए बनाया गया है। बीच में आपको ये बड़ा सा नंदी मंडप नजर आता है और गुफा के अंदर प्रवेश करते ही आपको तीन गर्भगृह नजर आएंगे, जिसमें भगवान शिव जी, गणेश जी और भगवान राम, लक्ष्मण और सीता माता विराजमान हैं। अभी हम pune के famous garden vada pav centre पर है, जो कि नाइनटीन सेवेंटी फाइव से यहाँ पर यह स्टॉल है और यहाँ पर रोज़ाना दो हज़ार से लेकर चार हज़ार तक ओनली वड़ा पाव सेल किए जाते हैं।
और इस बीस रुपए में मिलने वाले इस वड़ा पाव का टेस्ट और इसके स्पेशल चटनी का टेस्ट मुंबई के वड़ा पाव को भी फेल कर देता है। अगर आप pune में आते हो तो यहाँ का वड़ा पाव जरूर ट्राई करना। अभी हम आ चुके हैं pune के Aga Khan Palace पे। इस पैलेस का भारत के स्वतंत्रता में बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है, क्योंकि इसी जगह पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और उनकी पत्नी कस्तूरबा गांधी, सरोजिनी नायडू, महादेव देसाई इन जैसे स्वतंत्र सेनानियों को भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान नज़रबंद करके रखा गया था और कैद में रहते हुए कस्तूरबा गांधी और महादेव देसाई जी की मृत्यु हो गई थी। तो इसी पैलेस के प्रांगण में कस्तूरबा गांधी और महादेव देसाई जी की समाधि बनी हुई है और कस्तूरबा गांधी की समाधि के पास में गांधी जी के अस्थियों को भी दफनाया गया है। और इस पैलेस में आपको गांधी जी जो चप्पल पहना करते थे और उनकी माला भी यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। और इस पैलेस में मात्र बीस रुपये एंट्री फीस लिया जाता है। pune को एक्सप्लोर करते हुए अब pune में डे वन की एंडिंग pune के इस फ्रेंडशिप ओकायामा गार्डन में कर सकते हैं। इस गार्डन को जापान के ओकायामा गार्डन से इंस्पायर्ड होकर यहाँ पर यह दस एकड़ में बनाया गया है। यहाँ पर आपको खूबसूरत walkways, greenery, fountains, beautiful waterfalls, peaceful environment में आप अपने फैमिली, फ्रेंड्स के साथ में या फिर मेरी तरह अकेले भी आ सकते हैं। और यहाँ पर only five rupees entry fees लिया जाता है। और ये गार्डन सुबह साढ़े छः बजे से लेकर दस बजे तक और शाम को चार बजे से लेकर आठ बजे तक टूरिस्ट के लिए ओपन रहता है। pune में आप अपने दूसरे दिन की शुरुआत इस कैफ़े गुडलक से कर सकते हैं। और ये कैफ़े यहाँ पर नाइनटीन थर्टी फाइव से है और नाइनटीन फिफ्टी से लेकर सेवेंटी तक राजेश खन्ना, देवानंद इस जैसे कई फेमस दिग्गज कलाकार इस कैफ़े में आते थे और आज भी ये कैफ़े बहुत ही फेमस है। वैसे तो इस ईरानी कैफ़े में बहुत सारे खाने पीने के मेनूज है, लेकिन मैंने अपने लिए यहाँ का फेमस बन मस्का और ये टेस्टी टी ऑर्डर किया। अगर आप pune में आते हो तो इस कैफ़े गुडलक को एक बार ज़रूर विजिट करना। अभी हम pune शहर से चालीस किलोमीटर के दूरी पर स्थित इस तिरुपति बालाजी के मंदिर में आए हैं। जैसे आंध्र प्रदेश में भगवान वेंकटेश्वर स्वामी जी का मंदिर है, वैसे यहाँ पर यह मंदिर भक्तों के दर्शन करने के लिए कुल सत्ताईस करोड़ की राशि में बनाया गया है।
अगर आपको जंगल सफारी करते हुए वाइल्ड एनिमल्स देखना पसंद है तो आप pune के Rajiv Gandhi Zoological Park में आ सकते हो। यहाँ पर ओनली फोर्टी रुपीज़ के एंट्री टिकट में आप बंगाल का वाइट टाइगर, लेपर्ड, एलिफेंट इस तरह के अलग अलग एनिमल देख सकते हैं। और यहाँ पर एक स्पेशल स्नेक पार्क भी बना हुआ है और ये पार्क इतना बड़ा है कि इसको आपको पूरा घूमने में तीन घंटे से भी ज़्यादा समय लगता है। pune शहर में आपने बहुत सारे मंदिर देखे होंगे, लेकिन ये pune शहर का सत्ताईस एकड़ में बना सबसे बड़ा मंदिर और सबसे खूबसूरत स्वामी नारायण मंदिर। इस मंदिर के बारे में बहुत ही कम लोगों को जानकारी है। इस मंदिर के अंदर भगवान स्वामीनारायण, राधा कृष्ण, शिव पार्वती, लक्ष्मी नारायण और हमारे संत महात्मागण विराजमान हैं। और इन मंदिर के दीवारों के ऊपर खूबसूरत बारीक नक्काशियों की कार्विंग और मूर्तियों को देखकर आपका मन प्रसन्न हो जाएगा। और मंदिर के प्रांगण में बहुत ही बड़े वॉकवेज भी बने हुए हैं। और इस मंदिर का समय सुबह सात बजे से लेकर बारह बजे तक और शाम को चार बजे से लेकर साढ़े आठ बजे तक का है। अगर आप pune में आते हो तो इस मंदिर में ज़रूर विजिट करना। और आप pune के सारस बाग में भी जा सकते हैं। इस जगह पर बहुत ही बड़ा तालाब हुआ करता था, लेकिन आज आपको यहाँ पर यह सिद्धि विनायक गणपति जी का बहुत ही खूबसूरत मंदिर नजर आता है। मंदिर में दर्शन करने के बाद आप यहाँ के गार्डन में घूम सकते हैं। और सारस बाग से मात्र एक किलोमीटर के दूरी पर ये Parvati Hill लोकेटेड है। इस जगह से आपको pune सिटी का बहुत ही मेस्मराइजिंग सीनिक व्यू नजर आता है। और इस जगह पर आपको ये म्यूजियम और बहुत सारे हिस्टोरिकल टेम्पल्स भी देखने को मिलते हैं। और पार्वती हिल तक आने के लिए आपको दस से बीस मिनट का इन सीढ़ियों से ट्रेकिंग करके आना होता है। अभी हम pune शहर से पैंतालीस किलोमीटर के दूरी पर स्थित Hadshi temple and adventure park में आ चुके हैं। यहाँ पर आप सबसे पहले संत दर्शन म्यूजियम में जाते हो। इस म्यूजियम के अंदर हमारे देवी देवताओं और संत महात्मा के बारे में आपको बताया जाता है। और म्यूजियम से बाहर आने के बाद आप इस खूबसूरत मंदिर में दर्शन कर सकते हो। और मंदिर में दर्शन होने के बाद आप यहाँ के एडवेंचर पार्क में अलग अलग एक्टिविटीज़ कर सकते हो। तो इस तरह से आप अपना वीकेंड इस pune के हर्षी एडवेंचर पार्क में व्यतीत कर सकते हो।